अगर आप मुंबई या दिल्ली से बागेश्वर धाम जाना चाहते हो तो कैसे जाओगे आए जानते हैं सबसे पहले आपको में बता दू कि अगर आप बागेश्वर धाम मुंबई से या दिल्ली से आते हो तो आप अगर प्लेन से आ रहे हैं तो खजुराहो एरपोर्ट बागेश्वर धाम से 25 से 27 किलोमीटर है, स्टेशन पर पहुचने के बाद आप शेरिंग आटो या बस ले सकते हैं, जिसका किराया 40 से 60 रुपए हो सकता है, अगर मुंबई से आपको खजुराहो स्टेशन की टिकट नहीं मिल रही है, तो आप मुंबई 2 सतना जंक्षन स्टे जाना होगा ओटो का किराया 10 से 20 रुपए लेते हैं, बस स्टैन पर बहुत सारी बस बागेश्वर धाम जाती हैं, बस का किराया 160 से 180 हो सकता है, बस में टिकट लेते समय बागेश्वर धाम जाना है या गढ़ा तावर जाना बोलना है, बहुत लोग छटरपुर का टिकट नहीं लेना है, को टिकट महगी होती है, और बागेश्वर धाम छटरपुर के पहले आता है, तो आपने पैसे वेस्ट ना करें, आपको बागेश्वर धाम जाने में बस से 3-4 घंटे लगेगा, बस से उतरने के बाद आपको 5 किलोमीटर अंदर जाना है, जिसके लिए आप को शेरिंग आटो मिलेगी जिसका किराया 10-15 रुपए होता है, पैट्रोल की कीमत कम या जादा होने पर किराया कम या ज्यादा हो सकता है, और तो आपको बागेश्वर धाम मंदिर के सामने छोड़ देगा, अगर आपको एक या दो दिन रुखना है, तो मंदिर के पिछे छोटे-छोटे धाबे है, वहाँ पर 100 रुपए गद्दे रहने के लिए रुखने की विवस्ता है, और छोटे-छोटे होटल भी ही जिनका किराया 300-500 पर डे होता है, और यहाँ बागेश्वर धाम मंदिर के तरफ से फ्री भोजन प्रसाद अनपूर्णा सेवा के माध्यम से सभी भक्तों के लिए उपलब्ध है, बहाँ परसाद का समय सुभव 11 बजे से दोपहर 4 बजे तक और रात 8 बजे से 12 बजे तक चलता है, अब आईए मंदिर के बारे में कुछ बाते जानते हैं, अगर आप बागेश्वर धाम मंदिर में अर्जी बांधना चाहते हैं, त अगर आप मंदिर नहीं आ सकते हो, तो नारियल अपने घर के मंदिर में रख कर पूजा करना है, और अगर आप साधी या भूत प्रेत के निवारन के लिए अर्जी लगाना चाहते हो, तो साधी के लिए पीले कप्रे में नारियल बांधना है, और अगर आप भूत प्रेत क निवारन के लिए अर्जी लगा रही हैं, तो काले रंग के, कप्रे में नारियल को बांधना है, अर्जी लगाने के लिए गुरु जी ने कुछ नियम बताए हैं, पहला नियम यहा है कि आपको लहसून, प्यास खाना बंद करना होगा, और दूसरा नियम यहा है कि आपको चा आपको फिर से मंदलवार के दिन से नियम का पालन करना शुरू करना है। जब तक अर्जी नहीं लग जाती है। तब तक नियमों का पालन करना है। अर्जी लगने के बाद आपको बागेश्वर धाम आना है। यहां से टोकन लेना है और गुरुजी मंदिर के सामने हॉल में सब की अर्जी से जुड़े समस्याओं को बताते हैं और परेशानिया दूर करते हैं। गुरुजी किसी से भी किसी प्रकार का पैसा या फीस नहीं लेते हैं और नहीं किसी और को देने के लिए कहते हैं। सब सुविधा फ्री है, गुरुजी और बागेश्वर धाम की तरफ से फ्री भोजन प्रसाद अनपूर्णा भंडारे के माध्यम से सभी भक्तों को दिया जाता है, मंगलवार के दिन प्रेतराज सरकार का दर्बार लगता है, यह दर्बार भूत प्रेत से पीडित लोगों की परेशानियों को दूर करने के लिए लगाया जाता है, मंगलवार को बागेश्वर धाम पर लाखों की भीड होती है, भीड में आपने समान का ध्यान रखे चोरी होने का दर रहता है, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब और फॉलोज जरूर करें, धन्यवाद